व्यापार में आर्थिक लाभ या व्यापार में वृद्धि। इसके लिए आपको करना यह है कि एक स्फटिक की का श्रीयंत्र खरीदना पड़ेगा आपको, ठीक है। और ये उपाय आप किसी को भी बोल सकते हैं, स्पेशली वो दुकानदार जिनकी दुकानें नहीं चल पा रही हैं, समस्या होती है, कस्टमर आते हैं सिर्फ सवाल पूछ के चले जाते हैं, या फिर उन लोगों के लिए भी है जो गृहस्थ में है, वो भी अगर अपना कुछ व्यापार करते हैं घर में बैठकर, जैसे कई गृहिणियां जो है छोटा मोटा बिजनेस कर लेती है घर से, ठीक है, या जो लोग जॉब में भी हैं वो लोग भी ये काम कर सकते हैं, ताकि घर में जो लक्ष्मी है, धन है, वो स्थायी रूप से बना रहे, ठीक है। आपको करना है एक श्रीयंत्र, स्फटिक का छोटा वाला श्रीयंत्र मंगाना है, उसको एक लाल कपड़ा या पीले कपड़े में, जो हम लोग पूजा के लिए यूज करते हैं, ठीक है। करना यह है श्रीयंत्र को आपने, वैसे देखो श्रीयंत्र का मैं एक सबसे एक बहुत सिंपल सा उपाय बता देता हूँ। श्रीयंत्र के बहुत सारे प्रयोग हैं। श्रीयंत्र जहां भी रखा जाता है उस जोन की एनर्जी जो है वो दस हजार गुना बढ़ती है, ठीक है। अब वास्तु में श्री यंत्र को कहीं भी ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहां की एनर्जी थोड़ी सी अनस्टेबल हो, तो वहां की एनर्जी स्टेबल हो जाती है। वैसे नॉर्मली हम लोग श्री यंत्र को रखते हैं ईशान कोण में ही, जहां पर वास्तुदेव का सर होता है, ठीक है। तो घर में जहां पर आपका पूजा स्थल है, आप पहले ये देख लेना आपके घर में पूजा स्थल नॉर्थ ईस्ट में है कि नहीं, ईशान कोण में। अगर है तो वहीं रखना, अगर नहीं भी है तो भी वहीं रखना। सपोज किसी का नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट आ गया, किसी के बहुत सारे लोग का होता है ऐसा, तो टॉयलेट टॉयलेट से आपको पूरब की दिशा की ओर रखना पड़ेगा। अगर नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट है तो उसको छोड़कर पूर्व दिशा में आप श्री यंत्र को स्थापित कर सकते हैं, या अगर पूर्व में भी जगह नहीं है तो उत्तर की दिशा पे, ठीक है। <clears throat> एक पीला कपड़ा या लाल कपड़ा का कपड़े का पीस, छोटा टुकड़ा काट लेना, जिसमें छोटा वाला श्रीयंत्र आराम से आ जाए। पहले आपको जो आपका पूजा का जो मंदिर है उसको अच्छे से साफ सफाई करने के बाद पीला कप पीला कपड़ा या लाल कपड़े को बिछा लें। बिछाने के बाद थोड़ा सा जो अक्षत्र होता है चावल, उसको रख लें पहले, वो श्रीयंत्र को रखने का आसन बन जाता है। उसके ऊपर श्रीयंत्र को रखना है।
रखने के बाद आपको 21 माला 21 माला महालक्ष्मी का मंत्र जाप कर सकते हैं। और ये आप होली वाले दिन भी कर सकते हैं, क्योंकि होली वाले दिन स्वयं सिद्धा तिथि होती है। होली वाले दिन, अक्षय तृतीया वाले दिन, दशहरा और दिवाली, ये चार टाइम पे, चार जब भी इनका दिन आएगा उस दिन ये प्रयोग आप कर सकते हैं, इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। जो महालक्ष्मी मंत्र है उसका 21 बार जाप करना है और बहुत धीरे धीरे, ऐसा नहीं हड़बड़ हड़बड़ से। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीदे प्रसीदे, इतना फास्ट नहीं करना है। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीदे प्रसीदे, धीरे धीरे पढ़ना है मंत्र। प्रॉपर जो उच्चारण है वो होना चाहिए। भले ही आप उसको उपांशु मतलब धीरे धीरे बोले या मन में बोले, हड़बड़ाना नहीं है, मंत्रों को सही उच्चारण करना है। क्योंकि जो लक्ष्मी मंत्र को अगर आप लोग सही उच्चारण करके काम करते हैं ना, तो बहुत जल्दी उसका रिजल्ट दिखता है, बहुत जल्दी। कोई इंसान अपने घर में अगर इक्कीस हजार, इक्कीस हजार मंत्र सिद्ध कर ले इसी श्री यंत्र के सामने बैठकर, तो धन का फ्लो ऐसे, मतलब ऐसे जगहों से आता ना, ऐसे लेवल से आता कि जिसकी कोई मतलब आप धारणा नहीं कर सकते। जो व्यक्ति सवा लाख जाप कर लेता है उसके लिए कुबेर का द्वार खुल जाता है, अनलिमिटेड मनी, अनलिमिटेड।